नमस्कार। इलेक्शन ट्रेनिंग वीडियोस की सीरीज में आज की वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूँ दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक के साथी की घोषणा एवं सूची कैसी होती है, किस तरह से इसे भरी जाती है। आप जानते हैं कि कोई दृष्टिहीन या अशक्त व्यक्ति वोट देने आता है P1 के पास, आ, सबसे पहले P1 के पास आता है और वह एक साथी लेकर आता है जो उसके साथ वोटिंग कंपार्टमेंट तक के अंदर जाएगा और उसकी सहायता करेगा। तो ऐसी स्थिति में P1 यानी मत, प्रथम मतदान पदाधिकारी जो दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक है, आ, उनकी आईडी से उनकी शिनाख्त करेगा एवं उसके साथी को प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास भेज देता है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर क्या करते हैं, उससे एक घोषणा पत्र पर को भरवाते हैं और हस्ताक्षर करवाते हैं एवं उसकी सूची भी बनाते हैं। इतने इस तरह के जितने भी आएँगे साथी, आ, मतलब जितने भी दृष्टिहीन या अशक्त के साथ साथी आती हैं, सभी की एक सूची भी बनाते हैं जो उन्हें आ, मतदान सामग्री के साथ जमा भी करना पड़ता है। तो आइए देखते हैं कि उसकी घोषणा किस तरह की होती है। यह है अनुलग्नक 18, आ, ये डमी है, दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक के साथी द्वारा घोषणा। तो सबसे पहले है विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, तो यहाँ पहले से हमने भर दिया है 33 डुमरी, आप आपका जो भी वो भरेंगे। उसके बाद है मतदान केंद्र का क्रम संख्या और नाम। मान लीजिए कि क्रम संख्या 104 है और नाम है एक्स वाई जेड। मैं अपना नाम लिखेंगे, पुत्र पुत्री पत्नी, आ, जो भी उसके आ, पिता होंगे या पति होंगे उनका नाम लिखेंगे। आयु, ये उनका आयु देंगे जो साथी आया है उसका, आ, आ, ये राउंड फिगर में देंगे, जैसे यहाँ दिया हुआ 21 वर्ष। अब यहाँ पर पता लिखेंगे, जो भी उसका पता होगा, डुमरी, कांके, रांची, जो भी पता है, और यहाँ पर ध्यान देना है, पूरा पता लिखना है। का निवासी एतद द्वारा घोषणा करता करती हूं कि मैंने आज तारीख, जो भी तारीख है जिस दिन मतदान हो रहा है वो तारीख देंगे, को किसी भी मतदान केंद्र पर किसी अन्य निर्वाचक के साथी के रूप में कार्य नहीं किया है। एक बात यहां मैं महत्वपूर्ण बताना चाहूंगा कि एक व्यक्ति किसी एक ही दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक का साथी हो सकता है, एक से ज्यादा दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक का वह साथी नहीं हो सकता है, है ना। अब इसके बाद ख है, मैं एमएनओपी यानी यहां पर नाम देंगे उस दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक का, है ना, जो भी दृष्टिहीन या अशक्त निर्वाचक है उसका नाम देंगे। मैं जो भी नाम है वो की ओर से अपने द्वारा अभिलिखित किए गए मत को गुप्त रखूंगा, रखूंगी, और यहां पर साथी का हस्ताक्षर होगा। तो इस तरह का घोषणा होगा। जब भी कोई साथी आता है तो प्रिजाइडिंग इस तरह के घोषणा पत्र में इस तरह से उसको भरवा लेंगे। अब अंत में मतदान समाप्त हो रहा है आ, या उसमें भरते चले जाएंगे, सॉरी। तो अब सूची भी बनानी है, तो देखते हैं ये सूची कैसी है। ये सूची है, ये है प्रारूप चौदह का निरक्षर, अंधे और शिथिलांग मतदाताओं की सूची। अब आ, इसमें क्या क्या है देखिए, खाली स्थान है विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, तो यहां पर आप जो भी विधानसभा क्षेत्र है जैसे पैंसठ कांके, ये क्रॉस क्रॉस दिया हुआ इसलिए है कि ये डमी है, आपका में ये नहीं होगा। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से ब्लैंक राज्य, तो राज्य हमारा जो भी राज्य है जहां भी हो रहा है उसका नाम लिखेंगे। मान लीजिए यहां है, अगर झारखंड है तो झारखंड। राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में मतदान केंद्र का संख्यांक और नाम। मान लीजिए ये संख्यांक है 104 और ये नाम है मतदान केंद्र का एक्स वाई जेड। मतदान के स्थान का पर, मतदान के स्थान पर नाम, जो भी वो मतदान का स्थान है उसे यहां पर लिखेंगे। अब देखिए यहां क्या है, आ, ये एक्स वाई जेड जो यहां लिखे हैं उसको भी, उसी को हम यहां दोहरा भी सकते हैं। अब है निर्वाचक का नाम, निर्वाचक का भाग संख्या और क्रम संख्या।
आ, तो ये जो भाग संख्या यानी बूथ संख्या है, तो बूथ संख्या यहाँ लिख रहे हैं 104। निर्वाचक का पूरा नाम, मान लीजिए निर्वाचक का पूरा नाम है यहाँ एम एन ओ पी। साथी का पूरा नाम, अब जो साथी है मान लीजिए यहाँ पर साथी है रमेश, वो हम लिख दे रहे हैं। जो साथी है जो वोट देने जा रहा है, साथी का पूरा पता, तो पूरा पता जो भी है, मान लीजिए जो भी नाम है, सुकुरहुट्टू, सुकुरहुट्टू कांके रांची। अब साथी का यहाँ पर हस्ताक्षर ले लेंगे। ये हो गया हमारा ये पहला। इसी तरह से जो दूसरा, तीसरा, चौथा आएगा, सभी का यहाँ पर हम लिस्ट बना लेंगे। ठीक है, तो ये सूची बन जाएगी और यहाँ पर पीठासीन अधिकारी हस्ताक्षर कर देंगे। तो अभी हमने देखा कि निरक्षर, अंधे और शिथिलांग मतदाताओं के साथी की घोषणा कैसे भरी जाती है और उसकी सूची कैसे बनाई जाती है। आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा और ये जो बनाना है, घोषणा लेना है और जो सूची बनाना है, ये प्रेजाइडिंग करेंगे, ये प्रेजाइडिंग की ड्यूटी है। चलिए, तो आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हाँ, यहाँ पर एक चीज देखिए छूट रहा है, यहाँ पर तारीख भी लिखना है। ये जो तारीख है ना, वो भी जो भी तारीख का आपका मतदान हो रहा है वो तारीख लिखेंगे, 11 नवंबर, नवंबर या कुछ भी जो भी रहे, जो भी 2024 जो भी रहे आपका, है ना, उसे लिखेंगे जब भी मतदान हो रहा है। तो आशा है कि हाँ, ये वीडियो आपको पसंद आया है होगा और मुझे आशा है कि मतदान के द्वारा दौरान आपको इस वीडियो से सहायता मिलेगी। यदि अभी भी आपने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें और साथ ही इसे अपने सभी साथियों को शेयर भी करें। धन्यवाद।